Hello everyone, welcome back to our channel. इस वीडियो में बात करने वाले हैं tech mahindra की न्यू वैकेंसी के बारे में। आप सभी को बता दें 2022 के लिए tech mahindra की तरफ से 1000 न्यू वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में मैं आप सभी को ऑफिशियल वेबसाइट पर ले जाके ये दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप सभी के लिए एक बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर tech mahindra के साथ काम करने की। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप सभी को पूरी जानकारी मिल पाए कि किस तरीके से आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। टेंथ पास कैंडिडेट जो भी हैं वो सभी कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं और इससे अपर क्वालिफिकेशन जो रखता है डेफिनेटली वो भी इसके लिए अप्लाई कर ही सकता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं tech mahindra की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए ऑल ओवर इंडिया से जो भी एलिजिबल कैंडिडेट हैं वो इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में आप सभी को बता दें कि इस वैकेंसी के लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। तो आगे आप सभी को लेके चलेंगे और आप सभी को बताएंगे किस तरीके से आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। और आप सभी को बता दें ऑनलाइन अप्लाई के अलावा अगर आप किसी और तरीके से फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपका फॉर्म कंसीडर नहीं किया जाएगा और उसे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। जो भी वैकेंट पोस्ट है उनकी जो जानकारी दी गई है नीचे आप सभी को मिल जाएगी, उसके अकॉर्डिंग आपको अपना जो फॉर्म होगा वो यहाँ पे फिल करना होगा। फॉर्म अप्लाई करने से पहले पूरी जो इंस्ट्रक्शन है उन्हें जरूर रीड आउट कर लें ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो और आप इस पर सेलेक्ट हो पाएँ। चलिए आगे चलते हैं। तो आगे यहाँ पे आप सभी को बता देते हैं पोस्ट एंड वैकेंसी के बारे में। तो टोटल आपकी जो पोस्ट एंड वैकेंसी है तो वैकेंसी की संख्या है एक हज़ार। एक हज़ार वैकेंसी के लिए भर्ती निकाली गई है। अब बात कर लेते हैं पोस्ट के बारे में। तो यहाँ पे आप सभी को बता दें केवल एक तरह की पोस्ट निकाली गई है, यानी कि इसी पोस्ट के लिए एक हज़ार वैकेंसी निकाली गई है, लेकिन पोस्ट आपकी एक ही तरह की है। तो यहाँ पे जो आपका पोस्ट का नाम है वो है कस्टमर सपोर्ट एसोसिएट्स की आपकी वैकेंसी निकाली गई है, जिसके लिए आपको फॉर्म अप्लाई करना होगा। अब बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो यहाँ पे सबसे पहले बात करेंगे एज लिमिट की। तो यहाँ पे 18 से 45 साल के जो भी कैंडिडेट हैं वो सभी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और साथ ही में आप सभी को बता दें अगर आप एससी और एसटी से बिलोंग करते हैं तो आप 5 साल की यहाँ पे छूट पा सकते हैं। साथ ही में ओबीसी वाले कैंडिडेट को 3 साल की यहाँ पे एज रिलैक्सेशन मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं आगे tech mahindra क्वालिफिकेशन के बारे में। तो tech mahindra के लिए एजुकेशनल जो क्वालिफिकेशन चाहिए वो मिनिमम आपकी जो क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो टेंथ पास होनी चाहिए। अगर आप टेंथ पास हैं तो यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके ऊपर जितनी क्वालिफिकेशन हो आप कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसी भी काफ़ी अच्छी खासी है, कोई बेकार पोस्ट नहीं है कि आप टेंथ पास से अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी पोस्ट हो तो आपका जो काम है एकदम ऑफिशियल वर्क वाला काम है, तो काफ़ी अच्छी पोस्ट है यहाँ पे। आप सभी को बता दें कि आपको जो नॉलेज होनी चाहिए हिंदी और इंग्लिश में से किसी एक की नॉलेज होनी चाहिए। या तो आपको इंग्लिश आती हो या आपको हिंदी आती हो, एकदम परफेक्टली आप बोल लेते हो या लिख लेते हो, ये चीज़ें होनी चाहिए। जैसे कि अगर आपको हिंदी आती है तो हिंदी बोलना लिखना ये सारी नॉलेज आपको होनी चाहिए। अगर इंग्लिश आती है तो इंग्लिश का भी आपको बोलना लिखना ये सारी नॉलेज होनी चाहिए। इनमें से अगर एक भी भाषा आपको आती है, चाहे हिंदी हो या इंग्लिश हो, तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं और आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पे स्केल की बात करें तो यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये से बीस हज़ार रुपये पर मंथ तक आपकी सैलरी रहेगी। अब tech mahindra सिलेक्शन प्रोसेस की मैं बात करूं तो देखिए इससे पहले एक और चीज़ आप सभी को बता देता हूं। बहुत ज़्यादा डाउट पूछा जाता है कि ये वैकेंसी केवल एक्सपीरियंस है वही कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये वैकेंसी आपकी फ्रेशर्स के लिए भी रखी गई है, तो फ्रेशर कैंडिडेट भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे भी क्लियर मेंशन है, तो वो भी आपको दिखाने वाला हूँ। तो tech Mahindra सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहला जो स्टेप रहेगा वो आपका रहेगा इंटरव्यू। इंटरव्यू के बाद डॉक्यूमेंटेशन होने के बाद आपको फाइनल ज्वाइनिंग यहाँ पे दे दी जाती है। अब एप्लीकेशन फ़ीस की अगर मैं बात करूं तो एकदम एप्लीकेशन फ़ीस फ्री रहेगी आपकी, किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो कोई भी फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। tech mahindra के लिए कैसे आपको अप्लाई करना, how to apply, तो आप सभी को बता दें कि ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आपको 30 जुलाई 2022 से पहले आपको इसके लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरना होगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म जिस तरीके से मैं आपको बताऊं बिल्कुल उसी तरीके से आपको भरना है ताकि कोई मिस्टेक आपसे ना हो। फॉर्म भरने के बाद जो भी आपको रेफरेंस नंबर या जो भी आपको प्रिंट आउट मिले उसे लेकर रख लेना ताकि फ्यूचर में ज़रूरत पड़ने पर आप उसका यूज़ कर पाएँ। तो कैसे अप्लाई करना है, तो आप कौन इसके लिए अप्लाई कर सकता है, who can apply, तो आप सभी को बता दें कि ऑल ओवर इंडिया से मेल एंड फीमेल दोनों इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आगे बात कर लेते हैं तो कैसे आपको अप्लाई करना है, तो जैसे कि मैंने आप सभी को बताया सबसे पहले आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन करना होगा, उसके बाद आपको इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। फॉर्म केवल ऑनलाइन भर सकते हैं, ऑफलाइन वगैरह को कोई प्रोसीजर नहीं है और आपका फॉर्म कंसीडर नहीं किया जाएगा अगर किसी और तरीके से आपने फॉर्म फिल किया तो। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट डेट्स में अगर हम बात करें तो 2 मई से आपके जो फॉर्म है वो स्टार्ट हो चुके हैं और 30 जुलाई 2022 तक आपके जो फॉर्म होंगे वो भरे जाएंगे। तो इसी ड्यूरेशन में आपको जो अपना फॉर्म होगा वो भरना होगा। इंटरव्यू की डेट अभी तक डिसाइड नहीं है, आगे जैसे ही डिसाइड होगी उसकी अपडेट आप सभी को मिल जाएगी। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लेना। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट लिंक्स आप सभी को दी गई हैं, तो इस पर आप जैसे ही अप्लाई करेंगे, click here for apply online, तो आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे जहां से ऑनलाइन आपको फॉर्म भरना है। स्क्रीन पे भी आप सभी को हमारी एक वेबसाइट दिख रही होगी, इस वेबसाइट पर आप सभी को जाना है और लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया। वहाँ से जाके जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद जो लिंक आप सभी को ऊपर दी गई है इस पर पहुँच के आप डायरेक्टली उस पेज पर पहुँच जाएंगे। तो वो प्रोसीजर आप सभी को दिखा देते हैं कि किस तरीके से आपको विजिट करना है। तो सबसे पहला स्टेप यही आप सभी का रहेगा कि जो भी आप मोबाइल, डेस्कटॉप या लैपटॉप जो भी आप यूज़ कर रहे हो उस पर आप सभी को triple W dot study S T U D Y study for dreams dot in आप सभी को टाइप करना है। तो जैसे ही आपको गूगल सर्च गूगल सर्च करेंगे तो गूगल सर्च करने के बाद आपकी जो सबसे ऊपर वेबसाइट आपकी ओपन हो जाती है study for dreams होम वाली जो बटन होगी इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आप सभी को यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है tech Mahindra recruitment 2022 hundred one thousand vacancy. तो यहाँ पे अगर आप चाहें तो सर्च भी कर सकते हैं। तो सिंपल आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आप सभी के सामने जो इसका नोटिफिकेशन होगा वो कंप्लीट नोटिफिकेशन आप सभी के सामने ओपन हो जाता है और इसमें कंप्लीट डिटेल्स आप सभी को दी गई हैं जो कि आप रीड आउट कर सकते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग जो भी आपको रीड आउट करना हो, जो भी आपको डाउट रह गया हो वो डाउट यहाँ पे देख के क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद आपको एक यहाँ पे लिंक मिलेगी click here for apply online और नीचे आपको नोटिफिकेशन का लिंक दिया गया है। तो हमें ऑनलाइन अप्लाई करने का लिंक चाहिए, तो यहाँ पे जैसे ही आप ऑनलाइन अप्लाई फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के तुरंत बाद ऑफिशियल वेबसाइट जो कि आपकी tech mahindra की ऑफिशियल वेबसाइट है डायरेक्टली यहाँ पे आप आ जाते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आप सभी के सामने लिखा हुआ great chance to work home with brand Noida work from home. तो आप सभी को बता दें कि ये जो आ, जो वैकेंसी रहने वाली है tech mahindra की वैकेंसी रहने वाली है और सबसे अच्छी बात ये है कि घर पे बैठे आप पंद्रह से पच्चीस हज़ार रुपये तक कमा सकते हैं और वो भी Work From Home से। तो ये बहुत अच्छी बात है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपकी जो सैलरी दी गई है वो भी देख सकते हैं एक लाख पचहत्तर हज़ार रुपये से ढाई लाख रुपए पर एनुअम, यानी एक साल की ये आपका पैकेज रहेगा। तो इसके अकॉर्डिंग जब आप कैलकुलेट करेंगे तो लगभग पंद्रह हज़ार से लेकर इक्कीस बाईस हज़ार रुपये पर मंथ तक आपकी सैलरी बनती है। और यहाँ पे एक्सपीरियंस देखेंगे तो zero to five year experience आप सभी का रहने वाला है। तो यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं दो ऑप्शन आपके पास दिए गए हैं, लॉग इन टू अप्लाई और रजिस्टर्ड एंड अप्लाई। अगर आपने कभी इस पर पहले रजिस्ट्रेशन कर रखा है तो डायरेक्टली आप लॉगिन करके आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा। अगर आपने लॉगिन कभी नहीं किया, साइन इन नहीं किया है, रजिस्ट्रेशन नहीं कर रखा, तो आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। जैसे आप इस पर रजिस्ट्रेशन पर आते हैं, यहाँ आपसे कुछ बेसिक जो डिटेल्स हैं वो आपसे पूछी जाती हैं और उसके बाद क्या होता है, रजिस्टर एंड अप्लाई हो जाता है और इस वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर देंगे। साथ ही मैं आप सभी को बता दें, यहाँ एक ऑप्शन मिलता है कि बिना रजिस्ट्रेशन करे भी आप अप्लाई कर सकते हैं, तो सीधा आप इस पर क्लिक करके भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं ओपनिंग कितनी है, वन थाउजेंड यहाँ पे वैकेंसी है और जिसके लिए एप्लीकेशन पच्चीस सौ तैंतालीस फॉर्म भरे जा चुके हैं, दो हज़ार पाँच सौ तैंतालीस फॉर्म अब तक भरे जा चुके हैं और टोटल जो जॉब देखने वालों की संख्या है वो दस हज़ार चार सौ दस है, यानी एक हज़ार के लिए दो हज़ार पाँच सौ तैंतालीस, यानी बहुत ज़्यादा अभी तक कंपटीशन नहीं है। तो आप इस वैकेंसी के लिए डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। नीचे आप देखेंगे तो डेजिग्नेशन आप सभी को बताया गया, जो कि मैंने आप सभी को पहले ही बता दिया था। कस्टमर सपोर्ट एसोसिएट्स की आपकी वैकेंसी है, सी एस ए की जॉब प्रोफाइल देख सकते हैं, have to regulate customer query voice call. तो यहाँ पे आप सभी को बता दें कि आपका जो काम रहेगा, जो कस्टमर आपको कॉल करेंगे, वॉइस कॉल करेंगे, तो उनकी जो भी प्रॉब्लम रहेगी उसे सॉर्ट आउट करना है और उन्हें सेटिस्फाई करना है। आगे देख सकते हैं कि जैसे मैंडेटरी क्राइटेरिया आप सभी को दिया गया, मिनिमम हाई स्कूल पास यहाँ पे होने चाहिए, फ्रेशर एंड एक्सपीरियंस जो भी कैंडिडेट होंगे वो दोनों ही इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में आप सभी देखेंगे must have laptop desktop enable with original version of window ten. तो यहाँ पे आपके पास लैपटॉप एंड the desktop हो, वाईफाई हो, तो आपका काम और ज़्यादा ईजी हो जाएगा। और आप सभी को बता दें कि should have not apply for any Flipkart interview in last three month. तो आपने अगर फ्लिपकार्ट के लिए अप्लाई ना किया हो तीन मंथ के लिए, तीन मंथ के अंदर अंदर, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। कस्टमर ओरिएंटेशन आप सभी को दिया गया, तो यहाँ पर ready to work twenty four into seven shift आप सभी को दिया गया है। और अगले तीन महीने के लिए अगर आपको कोई छुट्टी नहीं चाहिए ज्वाइनिंग के बाद, तो डेफिनेटली ये आपके लिए है। साथ ही में आप सभी को बता दें कि आठ से नौ घंटे के लिए ये आपकी जॉब रहने वाली है। और यहाँ पे आप सभी को बता दें कि आठ घंटे की जॉब रहेगी, जिस नौ घंटे की जॉब रहेगी, जिसमें एक जो घंटा रहेगा वो आपका ब्रेक का रहेगा, तो उसमें आपको ब्रेक मिल जाएगा। तो बाकी की जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे आप सभी को जैसे बताई गई है कि इंटरव्यू जो स्ट्रक्चर रहेगा एच आर राउंड का रहेगा, जिसमें जनरल चेक रहेगा वीडियो कॉल के थ्रू, उसके बाद ओपीएस राउंड रहेगा जो कि जनरल चेक रहेगा वीडियो कॉल के थ्रू, और उसके बाद जो रहेगा क्लाइंट राउंड वीडियो कॉल रहेगा। इसी के अकॉर्डिंग जो आपकी सैल जो सैलरी होगी वो भी डिसाइड होगी कि कितनी सैलरी आपको दी जाएगी, और इसी के अकॉर्डिंग जो होगा आपका सिलेक्शन यहाँ पे किया जाता है। तो पूरी जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे आप सभी को बता दी गई हैं। डॉक्यूमेंट्स जो जो आपको चाहिए वो एजुकेशन मार्कशीट चाहिए, आधार कार्ड चाहिए, पैन कार्ड चाहिए। पूरी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दे दी गई है। उम्मीद करता हूँ जानकारी आप सभी को जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसके लिए अप्लाई करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप सभी को लिंक दिया गया और स्क्रीन पर भी आप सभी ने देख ही लिया। Study for dreams dot in पर आपको सर्च करना होगा, वहाँ से जाके आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो हमारी तरफ से आप सभी को वेरी बेस्ट ऑफ लक। सो फिलहाल के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।